जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी पर माता रानी की कृपा बनी रहे। चलिए आज जानते हैं श्री कृष्ण और राधा जी से जुड़ी एक और सुंदर सी रोचक सी लीला। श्री कृष्ण ऐसा माना जाता है कि प्यार तो राधा जी से किया था, लेकिन रुक्मिणी से विवाह किया था। लेकिन कहीं पर यह भी देखने को मिलता है कि राधा जी ने ही श्री कृष्ण को विवाह करने से मना किया था। तो चलिए क्या है इस बात में सच्चाई जानते हैं। क्या राधा जी ने श्री कृष्ण को विवाह से मना किया था? जय श्री कृष्ण, राधे राधे। सबसे ऊपर लिया जाता है। राधा श्री कृष्ण के प्रेम को जीवात्मा और परमात्मा का मिलन कहा गया है। सदियों से पीढ़ी दर पीढ़ी राधा श्री कृष्ण की प्रेम कहानी हम लोग पढ़ते चले आ रहे हैं, लेकिन जब भी हम राधा श्री कृष्ण की प्रेम कहानी सुनते हैं तो मन में यही सवाल उठता है कि श्री कृष्ण ने राधा से विवाह क्यों नहीं किया। तो इसके पीछे कई तरह के कारण बताए गए हैं। तो चलिए जानते हैं क्या है कारण। कुछ विद्वानों की अगर माने तो radha krishna की कहानी मध्यकाल के अंतिम चरण में भक्ति आंदोलन के बाद लोकप्रिय हुई। उस समय कवियों ने इस आध्यात्मिक संबंध को एक भौतिक रूप दिया। प्राचीन समय में रुक्मणी, देवी सत्यभामा, समेधा श्री कृष्ण मिश्रा प्रचलित थी, जिसमें राधा जी का कोई जिक्र नहीं मिलता। 3228 ईसा पूर्व देवकी पुत्र श्री कृष्ण का जन्म हुआ। कुछ समय तक वे गोकुल में रहे और उसके बाद वृंदावन चले गए। श्री कृष्ण राधा से 10 साल की उम्र में मिले थे। उसके बाद वह कभी भी वृंदावन लौटे ही नहीं। इसके अलावा कहीं भी यह जिक्र ही नहीं मिलता कि राधा जी ने कभी द्वारिका की यात्रा की हो। दक्षिण भारत के प्राचीन ग्रंथों में राधा जी का कोई उल्लेख नहीं मिलता। एक मत यह भी है कि राधा जी ने श्री कृष्ण से विवाह करने से मना कर दिया था, क्योंकि उन्हें लगता था कि वह महलों के जीवन के लिए उपयुक्त नहीं है। राधा जी एक ग्वालन थी, जबकि लोग श्री कृष्ण को किसी राजकुमार की तरह मानते थे और ऐसा मानते थे कि उनकी का विवाह राजकुमारी के साथ ही होना चाहिए। श्री कृष्ण ने राधा को समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन राधा जी अपने निश्चय में दृढ़ थे। राधा श्री कृष्ण के विवाह नहीं करने के पीछे एक यह भी कारण माना जाता है। एक अन्य प्रचलित व्याख्या के मुताबिक राधा जी ने एक बार श्री कृष्ण से पूछा कि वह उनसे विवाह क्यों नहीं करना चाहते हैं, तो भगवान श्री कृष्ण ने राधा को बताया कि कोई अपनी ही आत्मा से विवाह कैसे कर सकता है। अर्थात श्री कृष्ण का आशय यह था कि वह राधा एक ही हैं, उनका अलग-अलग अस्तित्व नहीं है। राधा जी को यह एहसास हो गया कि श्री कृष्ण भगवान हैं और वह अपने श्री कृष्ण के प्रति एक भक्त की तरह थी। वह भक्ति भाव में खो चुकी थी, जिसे कई बार लोग भौतिक प्रेम समझ लेते हैं। इसीलिए कुछ का मानना है कि राधा और श्री कृष्ण के बीच विवाह का सवाल पैदा ही नहीं होता। राधा और श्री कृष्ण के बीच का रिश्ता एक भक्त और भगवान का था।
राधा का श्री कृष्ण से अलग अस्तित्व नहीं है। विवाह के लिए दो लोगों की आवश्यकता होती है। कुछ लोग इसकी इस तरह से भी व्याख्या करते हैं कि सामाजिक नियमों ने राधा और श्री कृष्ण की प्रेम कहानी में खलनायक की भूमिका निभाई थी। राधा और श्री कृष्ण की सामाजिक पृष्ठभूमि उनके विवाह की अनुमति नहीं देती थी। राधा जी को ठीक तरह से समझने के लिए रस और प्रेम के रहस्य को समझना होगा। ये आध्यात्मिक प्रेम की आनंददायक अनुभूति है और एक व्याख्या के अनुसार श्री कृष्ण और राधा ने बचपन में खेल खेल में ही शादी की थी, जैसे कि कई बच्चे शादी का खेल खेलते हैं, लेकिन असलियत में दोनों का विवाह कभी नहीं हुआ। वैसे भी उनका प्यार वैवाहिक जीवन के प्यार से ज़्यादा स्वाभाविक और आध्यात्मिक था। हालांकि गर्ग संहिता में इस बात का उल्लेख है कि श्री कृष्ण और राधा की शादी स्वयं ब्रह्मा जी ने करवाई थी। श्री कृष्ण और राधा एक दूसरे रूप से आत्मीय तौर पर जुड़े हुए थे, इसीलिए हमेशा उन्हें radha krishna कहा जाता है। रुक्मणी कृष्ण नहीं। रुक्मणी ने भी श्री कृष्ण को पाने के लिए बहुत जतन किए थे। वह अपने भाई रुक्मी के खिलाफ चली गई थी। रुक्मणी भी राधा की तरह श्री कृष्ण से प्यार करती थी। रुक्मणी ने श्री कृष्ण को एक प्रेम पत्र भी भेजा था, वह आकर उन्हें अपने साथ ले जाए। प्रेम पत्र में रुक्मणी ने सात श्लोक लिखे थे। रुक्मणी का प्रेम पत्र श्री कृष्ण के दिल को छू गया और उन्हें रुक्मणी के अनुरोध को स्वीकार करना पड़ा। इस तरह रुक्मणी श्री कृष्ण की पहली पत्नी बन गई। वहीं दूसरी तरफ श्री कृष्ण और राधा को विवाह की आवश्यकता ही नहीं थी। राधा श्री कृष्ण के बचपन का प्यार थी। श्री कृष्ण जब आठ साल के थे तब दोनों में प्रेम की अनुभूति हुई। इसके बाद पूरी जिंदगी श्री कृष्ण ने से नहीं मिली राधा। राधा श्री कृष्ण के दैवीय गुणों से परिचित थे। उन्होंने जिंदगी भर अपने मन में प्रेम की स्मृतियों को बनाए रखा। यही उनके रिश्ते की सबसे बड़ी खूबसूरती थी। ब्रह्मवैवर्त पुराण के अनुसार पृथ्वी पर आने से पहले राधा जी के एक बार कृष्ण की सेविका श्रीदामा से बहस हो गई थी। राधा रानी क्रोधित हो गई और श्रीदामा को राक्षस के रूप में पैदा होने का श्राप दे दिया। बदले में श्रीदामा ने भी राधा जी को श्राप दे दिया कि वह एक मानव के रूप में जन्म लेगी और अपने प्रियतम से सौ साल के लिए बिछड़ जाएंगी। उसके बाद तुम्हें फिर से श्रीहरि की संगति प्राप्त होगी और तुम गोकुल में को वापस लौटोगी। ऐसी भी मान्यता है कि श्री कृष्ण ने राधा से इसलिए विवाह नहीं किया क्योंकि वह साबित करना चाहते थे कि प्रेम और विवाह दो अलग-अलग चीज़ें हैं। प्रेम एक निस्वार्थ भावना है, जबकि विवाह एक समझौता या अनुबंध है। एक मत के मुताबिक श्री कृष्ण ने राधा से इसलिए विवाह नहीं किया ताकि मानव जाति को बेशर्त और आंतरिक प्रेम को सिखाया जा सके। राधा श्री कृष्ण का संबंध कभी भी भौतिक रूप में नहीं रहा, बल्कि वह बहुत ही आध्यात्मिक प्रकृति का था। पौराणिक कथाओं में प्रचलित अन्य कथाओं की तुलना में राधा श्री कृष्ण से नहीं की जा सकती। हालांकि राधा श्री कृष्ण के प्रेम की कितनी भी व्याख्या क्यों न कर ली जाए, कम ही है। उनका प्रेम हमेशा मानव जाति के लिए आध्यात्मिक प्रकाश की तरह जीवित रहेगा। जय श्री कृष्ण, राधे राधे।
सबसे ऊपर लिया जाता है। राधा श्री कृष्ण के प्रेम को जीवात्मा और परमात्मा का मिलन कहा गया है। सदियों से पीढ़ी दर पीढ़ी राधा श्री कृष्ण की प्रेम कहानी हम लोग पढ़ते चले आ रहे हैं, लेकिन जब भी हम राधा श्री कृष्ण की प्रेम कहानी सुनते हैं तो मन में यही सवाल उठता है कि श्री कृष्ण ने राधा से विवाह क्यों नहीं किया। तो इसके पीछे कई तरह के कारण बताए गए हैं। तो चलिए जानते हैं क्या है कारण। कुछ विद्वानों की।